सपोज आपसे पूछा गया how many node is exist in the list. कई बार हम इसको क्लास में डिस्कस कर चुके हैं कि काउंट क्यों करना है, है ना, उसकी रीजन भी हम लोगों ने बात की थी। तो चलिए अब हमारा नेक्स्ट फंक्शन हम बनाते हैं काउंट द नोड, कि how to count the node from a list. कि एक लिस्ट में अगर आपको नोड काउंट करना है तो एक अलग से उसको फंक्शन फॉर्म में ले लेते हैं हम। तो हमने यहाँ पर एक चॉइस और ऐड कर दी ना, और choice 10 is count node and then choice 11 is <clears throat> exit. Okay, and then after case 10 हमने लिया, and this is count. Okay, so this method will display the total node in a list. कि एक लिस्ट में टोटल नंबर ऑफ नोड कितने हैं after deletion, after insertion, after creation. यदि आप कोई भी पोजीशन से नोड इंसर्ट करते हैं, डिलीट करते हैं, बट एट द एंड अगर आपको ये पता करना है कि बॉस मेरी लिस्ट में टोटल कितने एलिमेंट्स हैं, so this method will help you out कि आप पता कर सकते हैं विद दिस मेथड कि how many node exist in your list. Okay, so let's define this method at the end. ये हमारा सर्च वाला फंक्शन था, ठीक। इसके बाद हमने लिख दिया काउंट। तो अब देखिए काउंट का लॉजिक हमने क्लास में डिस्कस किया है कि how to count the node, है ना। क्या करना है आपको काउंट करने के लिए, एक पॉइंटर लेना है सिंपली, उसको नल तक चलाना है और एक वेरिएबल को इंक्रीज करते जाना है। तो हमने एक वेरिएबल ले लिया सपोज सी, जिसकी इनिशियल वैल्यू 0 रखी, C for count, that's why. Okay, but, uh, same condition, ये तो कॉमन कंडीशन है हर प्रोग्राम के लिए। यस, तो <clears throat> अब मुझे क्या करना है, नोड काउंट करना है। तो हमने टेम्परेरी पॉइंटर को स्टार्ट पर रखा, जैसा कि हमने डिस्कस किया था क्लासरूम लेक्चर में। टेम्प को मूव किया while temp not equals to null तक, ठीक है। और सिंपली इसमें दो काम किए, एक सी को पढ़ाया और दूसरा टेम्प को आगे मूव किया, temp equals to temp of add. ये बड़े छोटे-छोटे से फंक्शन होते हैं, लेकिन कई बार आपको कंफ्यूज कर देते हैं इंटरव्यूज में, है ना। तो आप इनको भी प्रिपेयर करके अगर इंटरव्यूज में जाएँगे तो कॉन्फिडेंट रहेंगे। एटलीस्ट कोड आपको पता है, ठीक है, कि काउंट आपने एटलीस्ट आपने काउंट का कोड एक बार लिखा होगा तो आप कॉन्फिडेंट रहेंगे। दैट्स वाई हम ये छोटे-छोटे फंक्शंस भी बना के देख लेते हैं Linked List के लिए, क्योंकि कई बार कंफ्यूज करने के लिए इंटरव्यू में इस तरीके के क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। क्रिएट, इंसर्ट, डिलीट, डिस्प्ले तो आप नॉर्मल फंक्शन है जो एग्जीक्यूट करते ही हैं, लेकिन सपोज उन्होंने पूछ लिया count the node, search the node, sort the node, ठीक है, सो दैट हम कोई भी एस्पेक्ट नहीं छोड़ रहे हैं, सारे कॉन्सेप्ट यहाँ पर कवर कर रहे हैं हम, जैसा कि हम लोगों ने कमिट किया था आपके साथ। ओके, तो <clears throat> लेट्स चेक. अच्छा, यदि मान लो नोड काउंट हो गए तो एट द एंड हमें प्रिंट करके देखना है, print F slash N total node in list, total node is percentage D comma C, ठीक है। तो ये हमारा काउंट फंक्शन है जो आपको ये बता देगा कि आपकी लिस्ट में आफ्टर परफॉर्म एनी ऑपरेशन, है ना, चाहे आप इंसर्ट करें, मिडिल में डिलीट करें, फर्स्ट से लास्ट से, आपको ये फंक्शन, जब भी आप ये फंक्शन कॉल करोगे you will get the total counting of the node, कि आपकी लिस्ट में टोटल नंबर ऑफ नोड कितने हैं। तो एक बार बस हम इसको स्विच केस चेक कर लें properly, case 10 is count and यहाँ भी हमारा केस 10, लेकिन अब हमारी चॉइस हो जाएगी 11, सॉरी 11, क्योंकि हमने एग्जिट को 11 पे मूव कर दिया, शिफ्ट कर दिया है, ठीक है। सो लेट्स चेक, क्रिएट करते हैं सबसे पहले list, element is 10, want to continue, yes, 20, yes, 30, yes, 40, yes, 50, no, display. So ठीक है, अभी हमारे टोटल नोड हमें सामने दिख रहे हैं, बट स्टिल कोडिंग के हिसाब से देखें अगर हम, तो काउंट अगर मुझे करना है, so I go with the choice 10, total node is 5। चलिए एक काम करते हैं, इसमें कुछ नए नोड इंसर्ट करते हैं। 3 एलिमेंट दिए मैंने 80, then after display and then after count, choice is 10, total node is 6। Suppose इसमें से मैं किसी एलिमेंट को रिमूव करता हूँ, suppose I will go for delete last 7, ठीक है, deleted element is 50 and then after count 10, total node is 5. Again one node deleted, suppose first position, this is 6, deleted element is 80, then count, total node is 4. So in this way you count the node from the list. क्या आप एक लिस्ट में नोड काउंट कर सकते हैं कि how many nodes are exist in your list. Okay, so I hope you guys can understand this functionality, create, display, insert, delete, searching, counting. अब इसके बाद जो हमारा एक और फंक्शन बचता है वो है सॉर्टिंग द लिस्ट, ठीक है, बट उसको हम नेक्स्ट सेशन में देखते हैं क्योंकि वो अपने आप में थोड़ा सा एक अच्छा प्रोग्राम है और एक थोड़ा सा कोड सेपरेटली हम उसको देखेंगे नेक्स्ट क्लास में, ठीक है, ताकि आपको ये भी पता रहे कि एक लिस्ट को आपको कैसे सॉर्ट करना है, क्योंकि sorting in array is a very common function, but sorting in link list थोड़ा सा टिपिकल कॉन्सेप्ट है। हमने नो डाउट थ्योरेटिकल लेक्चर में इसको बहुत अच्छे से समझा है, ठीक है, बट स्टिल हम इसका प्रोग्रामिंग लेक्चर्स भी नेक्स्ट सेशन में देखते हैं। Okay, so I hope you guys can enjoy this series of data structure, and if you have any doubt so please comment section में मेंशन करें। जो भी डाउट्स होंगे आपके हम लोग कोशिश करेंगे उसको जल्दी से जल्दी रिजॉल्व करने की, ठीक है। So thank you so much.